वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर इस वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे किसकी, 780 पेजेस की। इस 780 पेजेस में सबसे पहला जो पार्ट था वो ज्योग्राफी का था, जिसको हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है। काफ़ी कुछ यहाँ पर कवर अप किया जा चुका है। हिमालयाज पूरे ख़त्म हो चुके हैं, प्लेट्यू वाला पूरा पार्ट ख़त्म हो चुका है, तो काफ़ी कुछ अभी तक कवर अप हुआ है। प्रीवियस वीडियोस को देखिएगा प्लेलिस्ट में जाकर, then you will get to know कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन कवर हुआ है। सो, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो आप आगे भी जो पोर्शंस कवर अप होंगे उसको मिस कर देंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, ताकि जो भी वीडियो यहाँ पर अपलोड हो उन वीडियोज़ को आप डेली बेसिस पर कवर अप करते हुए चलें। ये जो पूरे 780 पेजेस हैं ये ना सिर्फ आपके पीसीएस के लिए बल्कि आरओ, बीईओ या फिर हम कहें तो यूपीपीएससी आयोग के द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे उन सबके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यूपी ट्रिपल एस सी वाले अगर तैयारी कर रहे हैं तो अब वो देख रहे हैं कि धीरे-धीरे वहाँ पर जो जीएस का क्वेश्चन है वो किस तरीके से आते हैं, धीरे-धीरे उसका लेवल राइज हो रहा है। सो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है कि आप भी यहाँ पर इस 780 पेजेस को मेरे साथ कवर अप करें, ताकि एग्जामिनेशन में कहीं आपको ऐसा ना हो कि अरे यार ये वाला क्वेश्चन हमें नहीं आता था बिकॉज ये हमने पढ़ा ही नहीं था। तो यहाँ पर जो 780 पेजेस हैं ये एंटायर सिलेबस आपका कंप्लीट करवा देंगे। सो बस मेरे साथ आपको यही करना है, डेली बेसिस पर जो वीडियोज़ आएँ उन वीडियोज़ को आप लोग कवर अप करते रहिए। इतना भर करने से देखिएगा धीरे धीरे करके सारी चीज़ें कवर अप हो जाएंगी और इतना कंक्रीट तैयारी आपकी हो जाएगी कि कभी भी कोई भी एग्जामिनेशन में आप बैठोगे, चाहे पीसीएस, चाहे आरओ, चाहे बीईओ या फिर यूपी ट्रिपल एस सी के लोअर पीसीएस में, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सारी चीज़ें आपकी ऑलरेडी कवर्ड होंगी। सो आइए अब शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है ये है आपका मरुस्थल और शुष्क क्षेत्र। तो सबसे पहली बात यही आती है कि यार कोई डेजर्ट है तो वो डेजर्ट कैसे, उसकी डेफिनेशन क्या है, मतलब क्यों किसी एक पर्टिकुलर एरिया को डेजर्ट कहा गया या फिर क्या क्राइटेरिया होता है डेजर्ट किसी भी क्षेत्र को घोषित करने का। सो अगर हम मरुस्थल की बात करें या डेजर्ट की, तो 25 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा या फिर उससे कम, मतलब 25 सेंटीमीटर एनुअल रेनफॉल से अगर कम कहीं पर बारिश हो रही है तो वो क्षेत्र कैसा कहलाएगा, आपका मरुस्थल कहलाएगा। इंडिया की बात करें तो टोटल जो हमारा ज्योग्राफिकल एरिया है उसका 12% भाग जो है वो कैसा है, आपका शुष्क क्षेत्र के अंतर्गत आता है। और इसमें से 31.7 मिलियन वर्ग किलोमीटर जो है वो आपका गर्म रेगिस्तान में आता है और 7 मिलियन के आसपास जो है जो कि आपका रेगिस्तान कैसा है, आपका ठंडा रेगिस्तान, जिसमें हम बात करेंगे किसकी, जो आपका लद्दाख वाला पार्ट है या फिर लाहौल, जो हिमालय का लाहौल स्पीति वाला एरिया है वो इसके अंदर आता है।
अब जब हम बात करते हैं राजस्थान की, गुजरात की, पंजाब की, हरियाणा की, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश और जम्मू कश्मीर की, तो ये सारे वही क्षेत्र हैं जिसमें आपको ये डेजर्ट वाले लक्षण वहाँ पर देखने को मिलते हैं। 1952 ये काफ़ी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि अगर हम बात करें किसकी, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान या फिर काजरी की, तो ये जो नाम इसको मिला काजरी का, ये इसको कब मिला और इससे पहले इसका क्या हिस्ट्री रहा है, तो बेसिकली हमें इसी के बारे में जानना है। 1952 में जो मरु वनी वनीकरण केंद्र की स्थापना करी गई जोधपुर में, उसी का नाम बाद में बदल दिया गया और 1957 में ये हो गया आपका मरु वनीकरण एवं मृदा संरक्षण केंद्र। इसके बाद फाइनली ये भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के अधीन आ गया और इसे जो है केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी के रूप में 1959 में पूरे मतलब पूर्ण रूप से एक संस्थान का दर्जा दे दिया गया। तो ये स्टार्टिंग रही 1952 में जोधपुर में एक हेडक्वार्टर के रूप में इसको वहाँ पर हेडक्वार्टर के रूप में क्या मतलब जोधपुर में इसको इस्टेब्लिश किया गया, इसको स्थापित किया गया मरु वनीकरण केंद्र के रूप में। उसके बाद 1957 में ये मरु वनीकरण और मृदा संरक्षण केंद्र के रूप में इसका बदल गया। उसके बाद 1959 में इसको पूर्ण संस्थान का दर्जा दिया गया और ये जो था भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के अधीन आ गया और नाम क्या पड़ गया इसका, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी। अब ये जो काजरी है ये जोधपुर में इसका मुख्यालय है और छह इसके संभाग हैं।
अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
इसके चार क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र विभिन्न कृषि जलवायु स्थितियों में स्थानाधारित समयानुस समयानुगत यानी कि समय के अनुगत जो है अनुसंधान हेतु स्थित हैं। विशाल भारतीय मरुस्थल अरावली पहाड़ियों से उत्तर पूर्व में स्थित है। ठीक है, मतलब नॉर्थ ईस्ट में अरावली के ये लोकेटेड है, जो इंडियन डेजर्ट एरिया है। और यहाँ पर जो वार्षिक वर्षा है 150 मिलीमीटर से कम होती है और परिणामस्वरूप यह जो है एक शुष्क और वनस्पति रहित क्षेत्र है। अब जब बारिश होगी ही नहीं तो रेगिस्तान में कैसा, भाई कोई मतलब ही नहीं है वहाँ पे किसी भी तरीके के वेजिटेशन के होने का, किसी भी तरीके के वनस्पति के होने का। तो वनस्पति रहित तो होगा ही होगा, शुष्क होगा ही होगा जब बारिश ही नहीं हो रही है। ढाल के आधार पर मरुस्थल को दो कैटेगरी में डिवाइड करा गया है। एक है आपका सिंध की ओर जो ढाल है और वाला जो उत्तरी भाग है, और कच्छ के रण की ओर जो ढाल है, मतलब दो तरीके से इसको डिवाइड करा गया है। अगर हम बात करें स्लोप के बेस पर, एक तो हो गया जो सिंध की तरफ स्लोप है जिसको उत्तरी भाग, और दूसरा है आपका कच्छ के रण की तरफ जो स्लोप है उसको दक्षिणी भाग के रूप में डिवाइड किया गया है। मरुस्थल के दक्षिणी भाग में जो बहने वाली रिवर है लूनी नदी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आपने बहुत सारे एग्जामिनेशन में देखा होगा, कुछ ना कुछ क्वेश्चन ज़रूर आता है और मेनली क्वेश्चन यही आता है कि लूनी रिवर कहाँ पर जाकर ख़त्म होती है। ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताना। आप लोग बहुत सारे एग्जामिनेशन में इसको देख चुके हो, हंड्रेड परसेंट मुझे पता है कि आपको इसके बारे में पता होगा, कहाँ से स्टार्ट होती है कहाँ पे एंड होती है, ये कमेंट सेक्शन में आप लोगों को बताना है। आगे बात करें, भारत के उत्तर और पश्चिमोत्तर भाग में मरुस्थल का विस्तार है। मरुस्थलीय क्षेत्रों को दो भागों, उष्ण जो कि आपका राजस्थान का थार का इलाका हो गया और जो कच्छ का रण हो गया। वहीं अगर शीत की बात करें या फिर कोल्ड डेजर्ट की बात करें तो कोल्ड डेजर्ट आपका लद्दाख क्षेत्र और हिमाचल में स्पीति वैली में डिवाइडेड है। इसको अभी हमने बात करी थी ऊपर। बाकी हम बात करें भारत के मरुस्थलीय क्षेत्र में उष्ण और शुष्क जलवायु की दशाएँ पाई जाती हैं। लद्दाख क्षेत्र जो है वो वृष्टि छाया प्रदेश है, यानी कि वो रेन शेडो एरिया है जहाँ पर बारिश नहीं होती है। अब जब बारिश नहीं होगी तो वो धीरे धीरे कैसे कैसा हो गया, पूरा डेजर्ट एरिया में कन्वर्ट हो गया, कोल्ड डेजर्ट में। चलिए आगे देखते हैं इसमें। अब अगर हम बात करें डेजर्ट एरिया की, तो डेजर्ट एरिया की एक प्रॉब्लम और है कि वहाँ पर भूकंप जो है, भूकंप बहुत आते हैं, भूकंप की समस्या बनी रहती है। अगर आप बात करोगे लेह की और स्पीति वैली की, तो ये जो है भूकंप जोन फोर में आते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव मतलब एरिया हो गया ये भूकंप के लिहाज से। इसी तरीके से अगर हम बात करें 2001 की, तो 2001 में कच्छ के क्षेत्र में जो भूकंप आया था उसमें राजस्थान के बाड़मेर और जैसलमेर इलाके भी उससे उन पर भी फ़र्क पड़ा था। इसके अलावा कच्छ के रण के बारे में एक चीज़ और याद रखनी है कि इसको सफ़ेद मरुस्थल यानी कि वाइट डेजर्ट भी कहा जाता है। थार मरुस्थल की बात करें तो थार नाम जो है ये किससे आया है आपका, धूल से आया है, जो कि इस क्षेत्र में रेत की लकीरों के लिए प्रयुक्त होने वाला एक सामान्य शब्द है। वैसे इसके बारे में पूछा नहीं जाता है, बट फिर भी आपको थोड़ा सा नॉलेज यहाँ पर होनी चाहिए। और ये जो है उत्तर पश्चिम भारत के राजस्थान राज्य में और पूर्वी पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांत में विस्तृत है। थार रेगिस्तान कैसा है आपका, शुष्क, यानी कि जो हॉट डेजर्ट की कैटेगरी में आता है। तकरीबन दो लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैला हुआ है और भारत और पाकिस्तान की सीमा के साथ एक प्राकृतिक सीमा बनाता है, यानी कि नेचुरल बॉर्डर क्रिएट करता है। थार के मरुस्थल का अधिकांश भाग राजस्थान में लोकेटेड है और कुछ भाग जो है वो पंजाब, हरियाणा और गुजरात में भी फैला हुआ है। इसके बाद थेरी मरुस्थल, ये जो है आपका तमिलनाडु राज्य में स्थित एक छोटा सा रेगिस्तान है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके ऊपर पूछा गया है कि थेरी रेगिस्तान जो है वो कौन से राज्य में स्थित है। तो इसमें ज़्यादातर लोगों ने राजस्थान ही इसका आंसर लगाया था, बट तमिलनाडु आपको याद रखना है, तमिलनाडु में है और इसमें लाल रेत के टीले हैं और ये जो है थुटुकुडी जिले तक ही सीमित है। लाल टीलों को तमिल में क्या बोला जाता है? थेरी कहा जाता है, इसीलिए इस रेगिस्तान का नाम क्या पड़ा? थेरी रेगिस्तान। अब जो आप ये लिस्ट देख रहे हो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है। इसमें से क्वेश्चन पूछा गया है और आगे आने वाले एग्जामिनेशन में भी संभावना है कि पूछा जाए। भारत के समुद्री तटीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, इसमें आपको तटरेखा के अकॉर्डिंग अगर अरेंज करने को आ जाए, आपसे बोल दिया जाए कि आप बताइए कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह, केरल, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या फिर गोवा, इन चारों में बताइए सबसे ज़्यादा जो समुद्री सीमा है वो किसकी है। इस तरीके से आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। अब ये जो नंबर आप देख रहे हो इसको याद रखना नियर टू इम्पॉसिबल है। अभी आप याद कर भी लोगे तो एग्जामिनेशन में आपको याद नहीं रहेगा। बट अगर आप ऐसे देखोगे कि भैया अंडमान निकोबार द्वीप समूह यूनियन टेरिटरी में ऐसा एक यूनियन टेरिटरी है जिसकी समुद्री सीमा या फिर तटरेखा सबसे ज़्यादा है, ऐसे आपको ये याद रहेगा। राज्यों में बात करें, गुजरात की बात कर लेंगे हम। अच्छा, टोटल जो कोस्टल स्टेट हैं हमारे उसमें गुजरात जो है नंबर वन पे है जिसकी तटरेखा सबसे ज़्यादा है। इसके बाद आंध्र प्रदेश आता है, इसके बाद तमिलनाडु, उसके बाद महाराष्ट्र, फिर केरला, फिर उड़ीसा, फिर कर्नाटका, फिर वेस्ट बंगाल, फिर लक्षद्वीप, फिर गोवा। तो ये आपको याद रखने हैं सारे के सारे। यहाँ पर ये नंबर याद रखने को मैं आपको बिल्कुल नहीं बोलूँगा क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है ह्यूमनली आपको इसको याद रख पाएँ, ठीक है। बट ये जो है आपको याद रखना चाहिए कि गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, लक्षद्वीप, ठीक है। लक्षद्वीप को तो यहाँ पर एक मिनट रुक जाइएगा, लक्षद्वीप को याद मत रखिएगा, यूनियन टेरिटरी है। गोवा, इनको याद रखिएगा। बाकी यूनियन टेरिटरी में आपको सीक्वेंस का याद रखना है, सबसे पहले अंडमान निकोबार द्वीप समूह, उसके बाद लक्षद्वीप, फिर पुडुचेरी, उसके बाद दमन और दीव, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आप इसको याद रखिएगा, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद रहेंगी। इसके अलावा टोटल तटरेखा की लंबाई है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव साठ किलोमीटर, इसको ज़रूर याद रखिएगा। ये एग्जामिनेशन में स्टेटमेंट वाइज पूछा गया क्वेश्चन है। सो, इसके साथ ही आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोई भी सजेशन, कोई भी फीडबैक हो, कैसा आपको लग रहा है ये ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो भैया लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करना और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.